सपने में छोटे बच्चे को गोद में खिलाना या सपने में अपने या किसी अंजान बच्चे को गोद में खिलाते हुए देखना एक बहुत ही अच्छा और शुप सपना माना जाता है जो की जीवन में होने वाली किसी नई शुरुवात और उसमें मिलने वाली सपलता की और करता है जिसको सपने की विभी नवस्थाओं के माध्यम से सही से समझा जा सकता है जैसे अगर कोई सपने में अपने ही बच्चे को गोद में खिलाते हुए देखता है तो यह सपना किसी काम या यूजना में मिलने वाले बड़े फायदे की ओर तो संकेत करता ही है साथ ही यह सपना घर परिवार में बढ़ने वाली सुक सम्रद्धी की ओर भी संकेत करता है और अगर कोई सपने में किसी अंजान बच्चे को गोद में खिलाते हुए देखता है तो यह सपना भी काफी अच्छा माना जाता है और जल्द ही किसी नए काम बिजनेस या जोबादी के शुरू होने की ओर संकेत करता है जिसमें आपको बड़ी सपलता भी निश्चित ही मिलेगी और अगर कोई सपने में किसी छोटे लड़के या बेबी बोई को अपनी गोद में खिलाते हुए देखता है तो यह सपना भी किसी नए काम की शुरूआत होने की ओर ही संकेत करता है जो आपको बहुत से मन जाहे परिनाम देगा और अगर कोई सपने में किसी छोटी बच्ची या बेबी गर्ड को अपनी गोद में खिलाते हुए देखता है तो यह सपना भी जीवन में होने वाले बहुत से अच्छे बदलावो की ओर संकेत करता है साथ ही यह सपना इंकम में होने वाले बढ़ोतरी को भी दर्शाता है और अगर कोई गर्बवती महिला सपने में किसी छोटे बच्चे को अपनी गोद में खिलाते हुए देखती है तो यह सपना एक स्वस्त बच्चे के जन्म के और संकेत करता है और अगर कोई सपने में किसी हसते हुए या मुस्कूराते हुए बच्चे को गौध में खिलाते हुए देखता है तो यह सपना किसी ऐसी उपलबदी के मिलने की ओर संकेथ करता है जो आपको समाज में मान सम्मान दिलाने का ही काम करेगी और अगर कोई सपने में किसी रोते हुए बच्चे को अपनी गोद में खिलाते हुए देखता है या अपनी गोद में लेकर उसको चुप कराने की कोशिस करते हुए देखता है तो यह सपना भी जीवन में अपनी सोच विचारों को पोजिटिव बनाने की उर्ष संकीत करता है वरना बे मतलब ही आपको बहुत सी परिशानियों का सामना करना पड़ सकता है